हे गाइस, चैनल सब्सक्राइब करने के बाद घंटा दबाएं ताकि आपको नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को।
Hello and welcome to NK digital point. So guys, कैसे हैं आप सभी? मैं हूं नईम खान, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel NK digital point. Guys, आपका भाई एक बार फिर आ गया आपके लिए एक नई वीडियो और एक नई कंपनी लेकर, जहां पर आप ले सकते हैं इंस्टेंटली दस हजार रुपए तक का लोन केवल आधार कार्ड पैन कार्ड से। मैं आपको यहां पर लाइव प्रूफ के साथ दिखाने वाला हूं किस तरीके से आपने यहां पर लोन के लिए अप्लाई करना है, कैसे डॉक्यूमेंट्स आपको यहां पर अपलोड करने हैं, कैसे आपको यहां पर लोन मिलेगा और कितना इंटरेस्ट पर आपको यहां पर लोन मिलने वाला है। बड़ी जबरदस्त वाली कंपनी है, केवल दस मिनट के अंदर आपको यहाँ पर लोन दे देती है। अगर आप यहाँ पर लोन के लिए अप्लाई करना चाहते हो उसके लिए आपको ये वीडियो पूरा देखना होगा। अगर आपने वीडियो स्किप कर दी तो आपके समझ में नहीं आ पाएगा किस तरीके से आपने यहाँ पर लोन के लिए अप्लाई करना है। तो गाइस चलिए देखते हैं कौन सी कंपनी जहां पर आप ले सकते हैं इंस्टेंटली पूरे दस हजार रुपए तक का लोन। चलिए शुरू करते हैं। सो गाइस, मैंने एक लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, जब आप उस पर क्लिक करेंगे सीधा प्ले स्टोर में आप चले जाएंगे। यहाँ पर आपको एक एप्लीकेशन दिखाई देगी जिसका नाम है Rupeebus quick cash loan instant online approval. बड़ी जबरदस्त वाली ये कंपनी है, इंस्टेंटली आपका लोन यहाँ पर अप्रूवल हो जाता है। केवल आधार कार्ड पैन कार्ड से आपको यहाँ पर लोन मिलने वाला है। रेटिंग की बात करूँ थ्री पॉइंट फोर रेटिंग है और भाई हंड्रेड के प्लस डाउनलोड की जा चुकी है ये वाली एप्लीकेशन। तो चलिए मैं आपको यहाँ पर इसकी थोड़ी डिटेल और दे देता हूँ। अगर आप यहाँ पर लोन के लिए अप्लाई करते हैं तो आपको यहाँ पर मिलेगा दस हजार रुपए तक का लोन। अगर मैं लोन पीरियड की बात करूँ तो आपको यहाँ पर मिनिमम इक्यानवे दिन और मैक्सिमम डेढ़ सौ दिन के लिए आपको यहाँ पर लोन मिल सकता है। इंटरेस्ट रेट आपको यहाँ पर मिलेगा तीस परसेंट पर एनएम के हिसाब से, बाकी डिपेंड करता है आपकी credit score के ऊपर, ठीक है। मान लीजिए आप यहाँ पर दस हजार रुपए का लोन लेना चाहते हैं इक्यानवे दिन के लिए, तो आपको यहाँ पर छियानवे सौ सत्तर रुपए आपके बैंक अकाउंट के अंदर आपको मिल जाएंगे। ओवरड्यू यानी कि टोटल रीपेमेंट आपको करना होगा दस हजार तीन सौ पिछहत्तर रुपए का एक महीने में, three point seventy five percent interest उस पर लगने वाला है। लेकिन अगर आप ओवरड्यू करते हैं तो उस पर आपको भाई यहाँ पर तीन परसेंट देना होगा टोटल लोन पर, plus zero point seventy five percent per day के हिसाब से आपको लगने वाला है यहाँ पर, और एक्स्ट्रा में ब्याज अगर आपने टाइम पर रीपेमेंट नहीं किया, ठीक है। तो ये तो हमने आपको बता दिया कितने दिन के लिए आपको यहाँ पर लोन मिलेगा। चलिए अब आपने एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है। डाउनलोड करने के बाद आपने इसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद गाइज इंटरफेस एप्लीकेशन कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पर दिखाई देने वाला है। उसके बाद गाइज अब आपको यहाँ पर जो है नेक्स्ट पर क्लिक करना है, गेट स्टार्टेड पर आपने क्लिक कर देना है। उसके बाद गाइज आपने टर्म्स एंड कंडीशन को एग्री करना है। अगर आप एक नए कस्टमर है तो आपने साइन अप पर क्लिक करना है। जैसे आप साइन अप पर क्लिक करते हैं उसके बाद जो पेज आपके सामने आएगा उसके अंदर आपको सबसे पहले आपका मोबाइल नंबर डाल देना होगा, ठीक है। मैंने ऐसे यहाँ पर पहले से साइन अप कर रखा है, लेकिन फिर भी आपको यहाँ पर बता देता हूँ। देख सकते हैं यहाँ पर मेरा मोबाइल नंबर वेरीफाई हो चुका है। तो यहाँ पर ये बोल रहा है कि भाई कंटिन्यू कर दीजिए, कंटिन्यू करने के बाद गाइस एक बार फिर से मेरा मोबाइल नंबर यहाँ पर वेरीफाई हो चुका है। तो गाइज आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने यहाँ पर रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कर लिया है। मुझे यहाँ पर ये बोल रहे कि भाई आप जो है एलिजिबल हैं पच्चीस सौ रुपये का loan लेने के लिए, सात से तीस दिन के लिए मुझे ये loan मिलने वाला है। जब आप यहाँ पर रजिस्ट्रेशन कर देंगे तो आपको यहाँ पर दस हजार रुपये का loan दिखाई देने वाला है। तो गाइज दस हजार रुपये का loan आपको यहाँ पर स्टार्टिंग में नहीं मिलने वाला है। स्टार्टिंग में आपको यहाँ पर पंद्रह सौ, दो हजार या फिर पैंतीस सौ रुपये का loan मिलेगा। मुझे यहाँ पर ये बोले कि पच्चीस सौ का loan आप यहाँ पर ले सकते हैं। तो गाइज आपको यहाँ पर loan लेने के लिए क्या करना है, अप्लाई पर क्लिक करना है। जैसे ही आप अप्लाई पर क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर अपनी पर्सनल डिटेल देनी है, आधार कार्ड की front and back photo upload करनी है, अपना बैंक अकाउंट डिटेल देनी है। अगर मैं आपको loan गाइड में जाके दिखाऊं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आपकी उम्र कम से कम अट्ठारह से पचपन साल के बीच होनी चाहिए। केवाईसी डॉक्यूमेंट्स में आपको यहाँ पर केवल आधार कार्ड, पैन कार्ड की फोटो अपलोड करनी होगी और आपके पास एक बैंक अकाउंट होना चाहिए, क्योंकि इसी बैंक अकाउंट के अंदर आपकी loan अमाउंट आपको मिल जाएगी। जब आप ये तीनों डिटेल कंप्लीट फिल कर देंगे उसके बाद आपको क्रेडिट लिमिट दी जाएगी। आप यहाँ पर देख सकते हैं एग्जांपल के तौर पर इन्होंने दिखा रखा है। तो गाइज मैं यहाँ पर ये अपनी डिटेल दे चुका हूँ, मैंने अपनी पर्सनल डिटेल यहाँ पर दे दी है, आधार कार्ड की फोटो अपलोड कर दी, पैन कार्ड की फोटो अपलोड कर दी, बैंक अकाउंट डिटेल भी मैंने यहाँ पर दे दी है। ठीक है, तो मुझे यहाँ पर पच्चीस सौ रुपये की क्रेडिट लिमिट मिली है। सेम इसी तरीके से आपको भी क्रेडिट लिमिट मिलेगी। जितनी भी आपको यहाँ पर क्रेडिट लिमिट मिले उसके बाद गाइज आपने क्या करना है, अप्लाई पर क्लिक करना है। तो गाइज जैसे आप अप्लाई पर क्लिक करेंगे देख सकते हैं आप यहाँ पर नेक्स्ट पेज हमारे सामने ओपन हो चुका है। पच्चीस सौ रुपये का loan मैं यहाँ पर ले रहा हूँ, चौदह दिन के लिए loan मिलने वाला है। इंटरेस्ट होगा केवल पैंतीस रुपए। बैंक कार्ड यहाँ पर दिखाई दे रहा है, वाउचर यहाँ पर नहीं है। आपने नेक्स्ट पर क्लिक करना है और loan apply कर देना है। मुझे गाइज ये loan नहीं चाहिए इसलिए मैं यहाँ पर अप्लाई नहीं कर रहा हूँ। loan आपको लेना है। भाई मैं आपको बता दूं यहाँ पर मेरा सिबिल स्कोर खराब हो रहा है, मैं बहुत ज्यादा loan लेकर दिखा रहा था, तो इसलिए मैं यहाँ पर loan लेकर आपको नहीं दिखा सकता, उसके लिए सॉरी भाई। अगर मैं ज्यादा loan लेता जाऊंगा तो भाई मेरा सिबिल स्कोर खराब हो जाएगा बिल्कुल, और आगे से मुझे कोई भी कंपनी loan नहीं देगी। ठीक है, तो आप समझ सकते हैं मैं आपको यहाँ पर loan लेकर इसलिए नहीं दिखा रहा हूँ। बस मेरा काम केवल इन्फॉर्मेशन देने का है और बताने का भाई आप जो है यहाँ से भी loan के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं गाइस इसका कंप्लीट स्टेप देखना, किस तरीके से डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने, किस तरीके से पर्सनल डिटेल कंप्लीट फिल करनी है, उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जिसके अंदर मैंने ये सब कुछ दिखा रखा है और मैंने आपको वहां पर लाइव प्रूफ के साथ loan लेकर दिखा भी रखा है। अगर आपको यकीन नहीं आता तो देख सकते हैं मैं बिल में जाकर आपको दिखा देता हूँ loan हिस्ट्री में। देख सकते हैं यहाँ पर मैंने पंद्रह सौ रुपए का loan पहले यहाँ पर लिया था, जिसका मैं रीपेमेंट कर चुका हूँ। ठीक है, तो यहाँ पर मैंने पंद्रह सौ रुपए का loan लिया था चौदह दिन के लिए, प्रोसेसिंग फीस लगी थी डेढ़ सौ रुपए, जीएसटी लगी थी अट्ठाईस रुपए और इंटरेस्ट लगा था इक्कीस रुपए। इस loan का रीपेमेंट मैं यहाँ पर कर चुका हूँ और जिस वीडियो के अंदर मैंने ये loan लेकर दिखाया था उस वीडियो का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वो वीडियो देखकर आप loan के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो गाइस आप इस तरीके से ले सकते हैं दस हजार रुपए तक का लोन Rupeebus से। मुझे उम्मीद आपको समझ आएगा किस तरीके से आपने यहाँ पर loan के लिए अप्लाई करना है और कैसे डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं। अगर आपको नहीं पता तो दूसरी वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वो वीडियो देखकर आप डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर सकते हैं। तो चलिए गाइस मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। आज के लिए बस इतना ही। ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.